नमस्कार दोस्तों, मैं Harshad Ahlawat आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एसएससी स्कैम क्या है, पूरी जानकारी हिंदी में। तो दोस्तों, आज हम आपसे एसएससी स्कैम मतलब कि एसएससी में हो रहे स्कैम कॉरपोरेशन के बारे में बात करेंगे। साथ ही हम उन अभ्यर्थियों तथा उन सभी टीचर्स या कोचिंग इंस्टीट्यूट का भी धन्यवाद करेंगे जो लगातार धरने पर बैठे थे, जिन्होंने होली पर अपने घर नहीं सड़कों पर बिताई और एसएससी स्कैम को उजागर करने के लिए सहयोग किया। आज हम इसी संदर्भ में डिस्कस करेंगे एसएससी स्कैम क्या है और एसएससी स्कैम की पूरी जानकारी पर आपका ध्यान आकर्षित करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि एसएससी स्कैम क्या है। 21 फरवरी 2018 को एसएससी ने तकनीकी विफलता, टेक्निकल फेलियर के लिए माफ़ी मांगने वाला एक ऑफिशियल नोटिस का रिलीज किया, जिसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एग्जाम के विलंब का कारण था। एसएससी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एग्जाम 21 फरवरी 2018 को होने वाली थी, लेकिन इस तकनीकी विफलता के कारण एसएससी को परीक्षा रद्द करनी पड़ी। आयोग ने सभी क्षेत्रीय कार्यालयों के साथ परामर्श करने के बाद 9 मार्च 2018 को क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एग्जाम का पुनः संचालन करने का निर्णय लिया। जानते हैं एसएससी नोटिस के परिणाम क्या थे। जैसे ही यह एसएससी का ऑफिशियल नोटिस निकला, सभी छात्रों के बीच आक्रोश फैल गया। विभिन्न वीडियो और संदेश सोशल मीडिया पर घुसपैठ शुरू हो गए, जिसमें संकेत मिलता था कि कुछ सवाल लीक हो गए हैं। इससे उम्मीदवारों के बीच अटकलों का कारण बन गया कि धोखाधड़ी कुछ परीक्षा केंद्रों में हुई थी, जिसके कारण क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड परीक्षा को रद्द करना पड़ा। नाराज छात्रों और विद्यार्थियों द्वारा विभिन्न ट्वीट्स पर एक नज़र डालें, इस विषय पर विचार करने के लिए कई छात्र भारत के प्रधानमंत्री को भी ट्वीट कर रहे थे। उम्मीदवार एसएससी के बाहर बार-बार गलतियों पर सीबीआई की जांच मांग रहे थे। विरोध भी भारत के विभिन्न हिस्सों में लिया जा रहा था। एसएससी घोटाले के विरोधियों की तत्काल मांग क्या थी, क्या थी उनकी मांगे जो कि एसएससी के स्कैम को विरोध कर रहे थे। सबसे पहली मांगे थी चेंज the vendor. कई उदाहरण हैं जहां एसएससी ने स्वयं घोषित किया था कि तकनीकी मुद्दों के कारण वह समस्या हुई है। नंबर टू, नॉर्मलाइजेशन। यदि परीक्षा कई दिनों पहले या पाली में आयोजित की जाती है तो सभी छात्र एसएससी परीक्षा में नॉर्मलाइजेशन चाहते हैं। नंबर तीन, रिजर्व लिस्ट। पिछले कई सालों से यह देखा जाता है कि कई उम्मीदवार विभाग में शामिल नहीं होते हैं और सीट रिक्त हैं। वे मांग करते हैं कि एसएससी को एक आरक्षित सूची भी बनानी चाहिए यदि उम्मीदवार किसी विभाग में शामिल होने में विफल रहता है।
Number four, repetition list. SSC के हर पेपर में दो क्वेश्चन या इससे ऊपर प्रश्न गलत होते हैं। आंसर की, ऑफिशियल आंसर की में एक नोट दिया होता है कि अगर आपको ऑफिशियल आंसर की में अगर किसी भी प्रकार का संदेह है तो आप स्वयं सौ रुपये देकर अपने संदेह प्रश्नों को सबमिट करा सकते हैं। दो अभ्यर्थी का ये कहना है कि अगर प्रश्न पत्र में गलती है तो इसका जिम्मेदार एसएससी है, ना कि अभ्यर्थी, तो फिर उनसे सौ रुपये का चार्ज क्यों लिया जाता है। और नंबर फाइव डिमांड थी उनकी डिस्क्रिप्टिव पेपर। डिस्क्रिप्टिव पेपर बस क्वालिफाइंग नेचर का होना चाहिए। एसएससी स्कैम के बारे में एसएससी के अध्यक्ष हाशिम खुराना का क्या कहना था, हमें इस घोटाले पर, एसएससी घोटाले के बारे में एसएससी के अध्यक्ष के संदेह पर गौर करें। उन्होंने कहा कि कर्मचारी चयन आयोग कल आंदोलन समूह के प्रतिनिधि से मिलने के लिए सहमत हो गया था। उसने उस बैठक के दौरान उन्हें अपने आरोपों के समर्थन में कुछ सबूत दिखाने के लिए कहा गया। सीजीएल असफलता के अलावा एसएससी ने एसएससी एमटीएस की प्रक्रिया में अचानक कुछ बदलाव किए हैं, जिन्होंने उम्मीदवारों को छोड़ दिया है और अब परीक्षा के कई पुनरीक्षण के बाद सीजीएल टीयर टू आयोजित किया गया था। प्रक्रिया में ये स्पष्ट रूप से संदेश मिलता है कि एसएससी उम्मीदवारों की अपेक्षाओं तक नहीं पहुंच पा रही है। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।